यही सब बात करें अगर सोयाबीन की, तो अब हाजिर में सोयाबीन की कीमतों में धीरे-धीरे तेजी देखने को मिल सकती है। विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में लगातार तेजी दर्ज की जा रही है। ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सूखे के चलते जो हालात बने हैं उसकी वजह से वहां पर सोयाबीन का जो उत्पादन है कम रह सकता है और इसकी वजह से जो देश ब्राज़ील और अर्जेंटीना से सोयाबीन खरीदते थे उन्होंने अब अमेरिका से सोयाबीन खरीदना शुरू कर दिया है और इसमें पहले नंबर पर चाइना का नाम सबसे पहले आ रहा है। जो चाइना है सबसे ज़्यादा इस समय सोयाबीन का आयात कर रहा है और अमेरिका के सोयाबीन के जो निर्यात है उसमें तेजी देखने को मिल रही है और इसी का असर हम वायदा पर भी पड़ते हुए देख रहे हैं। यूएस सोयाबीन वायदा 1588 डॉलर पर इस वक्त ट्रेड करता नजर आ रहा है। 1580 के ऊपर यूएस सोयाबीन फ्यूचर जो है वो सस्टेन है, अच्छी खासी तेजी है। इसी का असर घरेलू घरेलू बाजारों पर भी देखने को मिल सकता है। हाजिर में भी जो कीमतें हैं सोयाबीन की वो भी आने वाले समय में तेज होने वाली हैं। आपको बता दें कि सोयाबीन जब लास्ट ट्रेड करती नजर आई थी तो सड़सठ सौ पचास पर ट्रेड करती नजर आई थी। अब इसी से अनुमान लगाया जा सकता है कि अब सोयाबीन की जो कीमतें हैं मंडियों के अंदर, हाजिर बाजारों के अंदर अब तेज ही देखने को मिल सकती हैं। अब यहाँ से सो जो सोयाबीन है सात हज़ार के ऊपर का भी लेवल दिखा सकती है। सात हज़ार छुएगी छुएगी और उसके बाद सात हज़ार के बाद भी आगे और तेजी की ओर जाती हुई नजर आ सकती है। फंडामेंटली भी जो सोयाबीन है उसमें अब थोड़े-थोड़े चेंजेस आने शुरू हो गए हैं। भारत में भले ही जो सोपा का जो अनुमान है उत्पादन का सोयाबीन का वो पहले के मुकाबले ज़्यादा रहा हो, लेकिन जो तिलहन फसल है भारत उसको इतना कंट्रोल नहीं कर सकता है क्योंकि भारत खाद्य तेलों के मामले में आत्मनिर्भर नहीं बना है। अगर विदे भारत खाद्य तेलों का जो आपूर्ति है वो विदेशों से करता है ज़्यादातर, अपनी आधे से ज़्यादा जो सप्लाई की डिमांड जो मीट कर पाता है भारत वो इंपोर्ट के जरिए ही कर पाता है, जिसकी वजह से अगर विदेशों में तेजी देखने को मिलती है तो उसका असर भारत में भी देखने को जरूर मिलता है। अभी हाल फिलहाल में हमने crude के प्राइसेस भी तेज होते देखे हैं, तो जब crude के प्राइसेस तेज होते हैं तो उसका सपोर्ट पाम oil को मिलता है, पाम oil का सपोर्ट रिफाइंड को, और रिफाइंड जब सोया रिफाइंड में तेजी आती है या फिर किसी दूसरे रिफाइंड में तेजी आती है तो तिलहन फसल पर भी सपोर्ट मिलता है और वही हम अब होता हुआ देख रहे हैं। तो फंडामेंटली भी सोयाबीन अब यहाँ से तेजी की ओर जाती नजर आ रही है और हाजिर बाजारों में किसानों ने भी अब अब किसानों ने भी सोयाबीन को होल्ड कर रखा है। हाजिर बाजारों में भी सोयाबीन की जो अराइवल्स हैं, जो आवकें हैं, बिल्कुल नाम मात्र है, नाम के बराबर है। हमने कई मिलों को बंद भी होते हुए देखा है, जिसकी वजह से अब सोयाबीन में आगे तेजी ही देखने को मिल सकती है। जो किसान कीमतें चाह रहे थे, मुनाफा चाह रहे थे, उनको अब वो मिलता नजर आ सकता है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में भी तेजी वाला ही रहने वाला है।